नमस्कार दोस्तों, आप सभी को दीपावली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। दिवाली हो और gulab jamun न बने, ये तो हो ही नहीं सकता है। लेकिन हम आज gulab jamun नहीं बल्कि gulab jamun ki sabji बनाने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, ये खाने में इतनी टेस्टी होती है कि बस उंगलियां चाटते रह जाएं और देखने में इतनी टेम्पटिंग कि बस लोग तारीफ़ करते ना थकें। ये जयपुर की एक बहुत ही ज़्यादा फेमस डिश है जिसको आज हम घर में बनाने वाले हैं, बिल्कुल अपने अतरंगी स्टाइल में। तो चलिए फटाफट से बनाना शुरू करें। तो देखिए, मैंने यहाँ पे gulab jamun का पाउडर और मावा ले लिया है, जिसको मैंने बहुत अच्छे से गूँथ लिया है। थोड़ा सा अगर आपको लगे तो आप दूध ऐड करके इस तरह से सॉफ्ट आटा गूँथ लीजिए और ये हाथों में ना चिपक के इतना इसको हमें गूँथना है। अब जो gulab jamun का डो हमने बना के रखा है उससे हम एकदम बढ़िया गोल गोल gulab jamun बना के तैयार कर लेंगे, बिल्कुल इस तरह से। अब एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डालेंगे घी, उसमें डालेंगे जो हमने gulab jamun बना के रखे थे वो, और उनको बढ़िया ब्राउन कलर आने तक धीमी गैस पे उनको हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया ब्राउन कलर आ चुका है। अब इनको हम रख देते हैं साइड में। अब लेंगे हम एक कटोरी, उसमें डालेंगे आठ दस काजू, दो बड़े चम्मच खरबूजे के बीज और दो बड़े चम्मच मूंगफली के दाने। मूंगफली के दाने मैंने थोड़े इसके छिलके निकाल दिए ताकि जो ग्रेवी हमारी बनेगी वो एकदम सॉफ्ट बनेगी। अब इसको हम गर्म पानी में डाल के आधे घंटे के लिए फूलने के लिए रख देंगे। आधे घंटे बाद इसको हम डालेंगे एक मिक्सी के जार में। पानी इसका जो है वो हम पूरा निकाल देंगे। अगर आपको थोड़ा सा लगता है कि पानी की ज़रूरत है तो आप थोड़ा सा पानी की जगह दूध डाल लीजिए और एक बढ़िया पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। अब हम एक कढ़ाई लेंगे, कढ़ाई में डालेंगे दो चम्मच घी, उसमें डालेंगे मसाले कुछ खड़े, तेज़पत्ता, जायफल का पाउडर, शाही जीरा, सफ़ेद काली मिर्ची, जायफल का पाउडर, शाही जीरा, काली मिर्ची, सफ़ेद मिर्ची और चक्रफूल, जावित्री और दालचीनी। अब इसको हम डाल देंगे कढ़ाई में। अब डालेंगे तीन बड़े कटे हुए प्याज, अदरक, लहसुन और हरी मिर्ची। सारी चीज़ों को मिला के हम अच्छे से सौटे कर लेंगे। जब ये थोड़ा सा पक जाएगा तब इसमें हम डाल देंगे एक बड़ा चम्मच खड़ा धनिया, चार से पाँच सूखी लाल मिर्ची, दो चुटकी हींग डाल देंगे। इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे तीन बड़े कटे हुए टमाटर और एक शिमला मिर्ची बड़ी कटी हुई। अब इसमें थोड़ा सा नमक डाल देंगे और इन सारी चीज़ों को टमाटर गलने तक हम पका लेंगे। फ्रेंड्स, अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं ऐसी ही शानदार रेसिपीज़ आप लोगों के लिए लेकर आती रहती हूँ। ये देखिए हमारा टमाटर बहुत अच्छे से गल चुका है। हमने गैस बंद कर दिया है। इसको थोड़ा ठंडा करके हम मिक्सी में डाल के इसको हम पीस लेंगे। ये मैंने मिक्सी में डाल के पीस लिया है। अब इसको हम क्या करेंगे, एक बाउल लेंगे, उसके ऊपर रखेंगे एक चलनी और जो ग्रेवी हमने पीसी है उसको हम इसमें छान लेंगे, क्योंकि हमें ना एकदम सॉफ्ट ग्रेवी चाहिए इस सब्जी के लिए, जिससे इसको छान लेंगे ना तो इसके जो गरम मसाले के जो थोड़े बहुत दरदरापन इसमें रह जाता है वो सारा निकल जाएगा। अगर आप इसको डायरेक्ट यूज़ करना चाहें तो भी इसको आप यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो ये देखिए मेरी ग्रेवी बढ़िया से छन के तैयार हो चुकी है। अब हम लेंगे कढ़ाई, उसमें डाल देंगे ये ग्रेवी।
और इसको बढ़िया हम गोल्डन कलर आने तक भून लेंगे। ये देखिए हमारी ग्रेवी बहुत अच्छे से भुन चुकी है। अब इसमें जो हमने काजू का पेस्ट तैयार किया था वो इसमें डाल देंगे और बढ़िया से इसको और थोड़ा सा भून लेंगे। भूनने के बाद फिर से इसका ऑयल सेपरेट हो चुका है तो अब इसमें हम डाल देंगे हल्दी पाउडर और कश्मीरी लाल मिर्च, जिससे इसका कलर जो है ना वो बहुत बढ़िया आ जाएगा। इन मसालों को भी हम बहुत अच्छे से भून लेंगे। भूनने के बाद ये देखिए बहुत अच्छे से ग्रेवी का जो ऑयल और घी है वो सेपरेट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक ग्लास दूध। दूध डालने के बाद इसमें हम डाल देंगे एक, जब उबाल आ जाएगा तब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा नमक। नमक आप अपने स्वाद अनुसार डाल सकते हैं। नमक डालकर एक मिनट पकाने के बाद हम गैस को कर देंगे बंद। अब इसमें हम डाल देंगे जो gulab jamun हमने सेक के रखे थे वो। तो ये देखिए हमारी gulab jamun ki sabji बिल्कुल बन के तैयार हो गई है। तो फ्रेंड्स, आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना। अगर अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना। Thank you.